आप देखेजी है नूकलार चेहन के लिएक्षय। गया है? नुपलियर फिशर्ग ड्रेक्शन को दो तवी मैं समझा सकता हूं आपकों को रीक्षान होती है नुपलियर फिशम ग्रेक्षा मलगक कंत्रोल जिसको एम कंत्रोल कर सकते हैं एक होती है अन कंत्रोल दयृक्व ड्री points देwind wa twenty two day reaction यह कि अभिशन होते हैं, इसमिन स्दिखले से की जया सिस्क्राइबशने हैं, फिट ल में रिच रियक्शन, क्या है? चिस्क्राइब। मगर एक को कंट्रोल का सकते हैं można बीचलो contratay? देन को कंट्रोला है? वो यही reaction होती है, जो भी मैंने समझाए है, लेकिन ये change reaction होती है, जो भी मैं बनाओ लेकिन उसको आप लोग किसी stage पर control, वो uncontrolled, उसको बोलते है, uncontrolled chain reaction, लेकिन एक reaction होती है, जो uncontrolled, एक बार start होगी, उसको start, जैसे atom bomb नहीं, atom bomb में भी nuclear change reaction, यही reaction है, इसमें इतनी energy release होती है, कि लोग मां भी पिगलके मिटी बन जाती है, मिटी इतनी radioactive बन जाती है, कि हजारों साल तक उसमें गास तक नहीं होती है, जैसे आप लोगों ने देखा होगा, हेरो शुमा एंड नागाव साथ के लिए, उदर आज भी कुछ भी नहीं जमीन से निकलत तो मेरे कहने का मतलब है, जो nuclear chain reaction में दिखाऊंगा, एक reaction होती है, एक क्या होती है, control, अगर मुझे कर गी है, chain reaction हो, किसमें करते हैं, nuclear powerful arms, किसमें है, अगर uncontrolled chair reaction आप लोगों को समझने है, तो किसमें समझते हैं है, atom bomb, किसकी example है, controlled chair reaction की के uncontrolled, uncontrolled, power plant पे जो power बनता है, वो किसकी example है, controlled, उसको हम किसी भी stage पर रोग सकते हैं, वही मैं आपको समझाता है, actual में जो अभी nuclear fission reaction शरूब की थी, वो किसने की थी, वो किसने initiate किया था उस reaction, slow neutron, इसने किया था, slow neutron, इसने किया था, slow neutron, इन तो blood है, किस पर मैंने strike किया था, uranium, अगर वो नहीं करेंगे strike तो nuclear chain reaction शरूब, इसका मगर, साथ में कितने neutrons बढ़ी थे, इसका मतलब हो गया, जिस पार्टिकल ने इसको start किया, वो पार्टिकल भी बनते हैं, किस में, nuclear chain reaction, देखो कर से, फिर मैं definition दताओगा, फिर से मुझे यही बनानी है, लेकिन stage बनानी है, यह आपको paper में बनानी आनी चाहिए, अगर आई paper ने, इता देखो, यह है, एक small neutron प्राबरोसी दिरी किस, यह किस के साथ strike करा होगा ले, uranium 92230, शाबाश, यह क्या बनता है, uranium 92230, शाबाश, यह कितने हिस्व में तूट जाता है, किस किस में, आनिष्टा और क्या है, बैरियम और, और, अब मुझे बताव, कितनी neutron निकले थे, तीन neutron निकले थे, एक यहां दिखा रहा हूं, एक यहां दिखा रहा हूं, और, एक यहां पर दिखा रहा हूं, इस फिर्स्टी निट्राइब, सेकंड निट्राइब, और, तोर्ड निट्राइब, यह भी निट्राइब, यह भी निट्राइब, और, यह भी निट्राइब, लेकिन, और भी साथ म पुछ निकले तिया है, एनर्जी, वो एनर्जी में यहां पर दिखा रहा हूं, पुलस, यहां पर, पुलस, क्यों वन, यह फुस्ट स्टेज है, कहले है, फुस्ट स्टेज निकले रियक्शन का, आप देखुए, यह दूटराउं जो है न, यह फिर से मिल जाता है, इसके बंता है, फिर से किस में तूट जाता है, बैरियम और, और समझ आया, और साब ने कितने न्यूटराण फिर से निकलेंगे, यह सेकंड स्टेज वाले न्यूटराण है, फॉस्ट स्टेज वाले, सेकंड स्टेज, यह कों से न्यूटराण है, यह हो गया, फॉस्ट सेकंड औ थर्ड आप ठीक है ये भी न्यूट्राण है ये भी न्यूट्राण है और ये भी न्यूट्राण है अब इधर देखेजे ये न्यूट्राण भी बिल्कुल इसी तरीके से मिलेगा ये ऐसे शाब आश किसके साथ मिलेगा uranium-9-2-2-30, फिर क्या बढ़ेगा, uranium-9-2-2-30, फिर किसमे तूटेगा, barium और, शाल पाश, और, क्या निकलेंगे, 3 neutrons, ये एक, नहीं, और, 5th और, 6th, ये neutron, ये neutron, ये neutron, और ये neutron, शाल पाश, फिर ये आएगा, uranium-9-2-3-6, फिर नहीं, 2-3-5, क्या बनेगा, uranium-9-2-2-3-6, किसमें तूटेगा, barium और, शाल पाश, साथ में कितने neutron, और निकलेंगे, अब, आप लोग बताओ, सेकंड स्टेज पर कितने neutron बनी, एग में कितने neutron मनाए, एग ने, तीन, तीन ने, तीन ने, नव, कितने बनाएगे, 27, कितने बनाएगे, अगर मैं एक और स्टेज बनाओंगा, यह उपर, तो neutron कितने बनेगे, 27 neutron हुझे, यहाँ पर तीन स्टेज में बनेगे, कितने neutron हुझे, 27 neutron हुझे, 27 neutron हुझे क्या बनेगा फुझे कितने बनेगे, क्या बोलोगे, 27 neutron हुझे, जब तक खत्म ना, जब यह खत्म हो जाएगा, atom bomb के reaction रुप जाएगा, वरना नहीं, यह चक्तर आईगा, और साथ में देखो, यहाँ पर डिकल गई 200 ml, 200 ml यह आक तो समझाता हूं, अगर आप लोगों के पास किस तरीके से समझा उट रहे, अगर आप लोगों के पास 250 ग्राउंट उस उर्आट उरेनियम का इतना हूं, वो जादा होता है। लेकिन अगर उरेणिय। का एक पाव जिसको बहुते हैं 250 ग्राम्स अगर हम इसको यूज करेंगे इससे पावर निकालेगे निकिलर पावर प्लाट मेर किसमें जितना पावर 250 ग्राम्स अथ रुरेणिय। से निकलेगा और यह यादध है उतना पावर 600 टन्स आप तो 600 टन्स आप को एक बहुत बड़े स्टेडियम में आई इतने टंग को इनको जला के जो बिजली बनेगी थर्वर पावर प्लाट उतनी एनरजी सिर्फ किस से निकलेगी इतनी एनरजी इंगलीज होती है निकलर एफिशन से यह मैंने कंपरेजन किया 600 टन का मखलब हो गया हुँआ वन आप लोग देतों, यह इस stage पर भी क्यों बनाएगी 200 से शुह बहुत to be क्योंकि यह भी second stage है. इससे भी क्यों रैठी क्यों प्योथी ? यह भी 200 तो हुथ इससे भी निकलेगी क्या ? और वी energy निकलते जाएगी जब तक यह reaction आगे चलती जाएगी इसलिए इस reaction को बोते है क्या nuclear chain reaction क्योंकि chain की तरह आगे आने पड़ भी इस reaction को मैंने बताया इसको controlled भी कर सकते है अन्कंट्रोल्ड भी है के controlled भी है कंट्रोम हम nuclear power plants में करते हैं किसमें बिटर अब आप लोगे power plants में अगर atom bomb में ये एक बार शुरू होगी फिर इसको हम रोग जब तक पूरी destruction करके जब तक ये खतम नहीं होगा कि इसने बो मेडियरियक तब तक ये चलती रहेगी और जो इस इसके energy से जो destruction होगी वो तो होती रगी उसको रोग नहीं पाएगा क्योंकि ये energy है जो लोह को भी पिगलाएगा नुटी को भी भंजर बनाता है इंसान भी तो बात नहीं है तो इसका मतलब है atom bomb जो है it is an example of uncontrolled chain reaction nuclear fission reaction जो है ला uncontrolled that is that is present in atom bomb अब आप नहीं को मैं बताता हूँ control कैसे कटे है nuclear reactor nuclear reactor में क्या होते है cadmium की rods होती है क्या होती है cadmium rods होती है वो rods nuclear power plants में दबाये जाते है जिस वक्त इनको stop करते है rods को दबाया जाता है press किया जाता है वो rods चल नहीं जाती है nuclear power plants के अंदर उनमें क्या quality होती है वो जो secondary new plants है उनको absorb करें क्या अगर मुझे मुझे controlled reaction बनेने uncontrolled नहीं करने है जितनी मुझे energy चाहिए वो लगातार उतनी ही चाहिए इसमें बढ़ रही है मुझे ऐसी energy नहीं चाहिए मुझे 200 new का constant है 200 new चाहिए कितनी देखो क्या किया जाता है कैड़ियम प्राड को दबा के रखा जाता है ताकि वो तीन मेंसे दो electron दो neutron हमेशा absorb करते रहें क्या करते हैं जब वो दो neutron को absorb करेंगे आगे कितने neutron बढ़ाएंगे reaction ये खिर से कितने देगा तीन, तीन मेंसे कितने को absorb करेंगे फिर से कितना रहा इस तरह हम reaction को control देगे अब आप लोग बलोगे sir हमें nuclear power plant को rest देना है उसको रोग ना है reaction तो कैड़ियम राड को पूरी तरह दबाया जाता है वो सारे secondary neutron उसको क्या करेगा absorb रोग देगा आगे बढ़ेगे मगर आइसा नहीं होता है किस में atom bomb में एक बार reaction शुरू हो भी पहले stage पर 200 new energy निकल गई ये बड़ी कितरनाग energy है second stage पर तो उससे भी devastating, third stage पर तो उससे भी, fourth stage तो उससे भी खतरनाग है क्यूंकि जवर्दस energy release होती है लेकिन ये release तब तक होती रहेगी जब तक ये वाला fish label material खत्म इस reaction को get up होते हैं कौन से reaction nuclear chain reaction इसी लिए मैंने आप लोगों को बोला ये वाले reaction आप लोगों को बनानी ज़री है जो कि नहीं आएगी बनानी, page को, aise copy को, aise बनाना है और ये एक page पर बना के रखो, किसी भी page पर बना के रखो, तेरे बाहन पर ये बनाना है प्रादे लिए इसे पेज को बना ना कि पोश्टन है एक्स्प्रेंड न्युक्लियर चेंग रेक्शन इसका इसी लिए मैं आप लोग देखो ना आप लोग थिसी न्युक्लियर फिशन यहां पर न्युक्लियर फिशन आये गा तो यहां बने पूरा मेरे ऐसे बनादे यहां से यहां यहां से यह खांवर में अखीनहे इक्रीपी दोती है ऐसे बना ется दो परेष खुरी देना सक्टीघ यह बना ये डिशंद इसी तेऊ मुरा रचाहएं यूक्लाठी तिर फिर नहीं इती equal किरो दो यहां से शुरूग dign साथ साबना